माता कुश्मांडा, माता सुरुंगार गौरी, माता अन्नपुर्णा और मा गंगा की पावन नगरी है यहां के काण काण में मात्रु शक्ती की महिमा जुड़ी हुई है बिन्द्यवासिनी देवी भी बनारत से बहुत दूर नहीं है काशीद नगरी देवी अहल्याबाई होल करके पुन्यकारियों और प्रबंद कौशल की भी साक्षी रही है इसलिए सौसद में नारी शक्ती बंदन अधिनियम जैसा एतियासिक कानून पांस होने के बाद सबसे पहले काशी मैं आप सबके आशिरवाद लेने आया हूँ और ये मेरा सवभाग्या है कितनी बड़ी तादाद में आप हमें आशिरवाद दे रहे हैं संयोग से कुछ ही समय में दुर्गा पुजा का उत्सव भी शुरू होने वाला है बनारस में जगे जगे दुर्गा पंडाल की तैयारी चल रही है के लिए महिला विकास के नए रास्ते खुलेंगे लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं की उपस्तिती बढ़ेगी मैं उस उपलब्दी के लिए आपको भी और देश भर की माता और बहनों को आजकाशी की पवित्र धर्ती से रवे से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे परिवार जनों नारी का नेत्रुत्व बाकी दुनिया के लिए एक आधुनिक भवत्ता हो सकती है लेकिन हम तो मादेव से पहले मापार्वती और गंगा को प्रणाम करने वाले लोग है हमारी यही काशी रानी लक्ष्मिबाई जैसी विरांगना की जन्म भूमी भी है आजाजी की लड़ाई में लक्ष्मिबाई जैसी विरांगनाओं से लेकर आधुनिक भारत में मिशन चंद्रयान को लीड करने वाली महिला वेग्यानिकों तक नारी नेत्रुत्व का सामर्त क्या होता है यह हमने हर कालखन में साबित किया है आप नारी शक्ती बंदन अधिनियम को ही लीजिए तीन दसकों से यह कानून लटका हुआ था लेकिन आज आपकी ही ताकत है कि सदन के दोनों सदनों में ऐसी ऐसी पार्टियों को इसका समर्तन में आना पड़ा जो पहले इसका भरपूर विरोग करते थकते नहीं थे और इसलिए आप माताओ बेहनों में जो जागरुक बनी है आप एक बनी है एक जुट बनी है यह इंदुस्तान की सभी राजनिरिक पार्टिया अब आप से डर रही हैं कांप रही हैं और इसलिए बिल पास किया है यह आप की ताकत है अब नारी शक्ति मंदन अधिनियाम रिकॉर्ड वोटों से पारित हुआ है और आपके आशिरवाद से इसका सवभाग्य आपके काशी के एमपी को मिला है मेरे परिवार जनो बीते नव वर्षों में मदद पहुँच गई किसी को घर मिल गया किसी रेडी पट्री वालों को बैंक से लोन मिल गया वे इतने भाब विभोर थे कि माताओ बेहनों के लिए जो काम हो रहा है वो देश की शक्ति बढ़ा रहा है मनारस में दो लाग तीस जथार से ज़्यादा महिलाओं को दो लाग तीस ज़ार से ज़्यादा उजवला योजना का लाग मिला है उजवला योजना की लाबारती महिलाओं को अब प्रती सिलिंडर सरकार से चार सो रुपिये की सबसीडी भी मिल रही है बाजपास सरकार के दोरान यहां बनारस में पी-एम आवाज योजना के तहफ 75,000 पक्के घर मनाके गरीबों को दिये गए है इन में से ज़्यादातर गर आप मारी मैलाओ माताओ बेनों के नाम पर है आप भी जानती है कि हमारे यहां मैलाओ के नाम संपत्ती रखने की परंपरा कम ही रही है गाड़ी खरिदनी हो तो पुरुष के नाम जमीन खरिदनी हो तो पुरुष के नाम दुकान खरिदनी हो तो पुरुष का नाम गर खरिदना हो पुरुष का नाम हमारे यहाँ यही जला करता था लेकिन मोदी ने आकर देश की माताओं बैनों बेटियों के नाम संपत्ति की परंपरा शुरू किया है हमने पी-एम आवाज योजना में महिलाओं के नाम भी घर देने का प्रावदान किया इस वजह से आज कासी मैं भी हजारों महिलाओं के नाम अब गर की रजिस्ट्री हुई है इससे परिवार में समाज में उनकी एहमियत भी बड़ी है मेरे परिवार जनो आज खेल के बैदान से लेकर राफेल उड़ेने तक हर जगे हमारी बेटियां कमाल कर रही है जब महिलाओं को समान आउसर मिलते है तो विकास को कितनी गती मिलती है हमारा बनारस इसका साक्षी है हमने मुद्रा यूजना सुरू की बनारस में हजारों महिलाओं को मुद्रा यूजना से लाब मिला या हैंडिक्राप का काम हो शिल्क की कारिगरी हो या आचार बनाने जैसे ग्रव उद्योग हो महिला ये बड़ी संख्या में इन से जुड़ी है मुद्रा यूजना के सैयोग से इन उद्योगों को नई ताकत मिली है कितने ही छोटे बड़े उद्योगों जो बंद होने की कगार पर थे आज उनके प्रोड़क्ट देश दुनिया के बाजार में पहुंच रहे हैं बनारस और पुर्वानचल में बड़ी संख्या में महिला, स्वयम, सहायता, समूव भी तैयार हुए है ग्रामिन छेत्रों में सेल्फ हेल्फ ग्रुप के जरिये महिला ये परिवार के हाला तुदार भी रही है और साथ ही स्थानिय अर्थिवर्वस्ता को भी गती दे रही है बैंक सखी, कृची सखी, पशू सखी की भी एक बड़ी संख्या तैयार हुई है इन महिलाओं ने अपने इलाकों में एक नई पहचान बनाई है लोगों को पता है कि कोई समस्या है, कोई जानकारी चाहिए तो ये महिलाए रास्ता दिखाएगी स्वानी जी योजना का लाब भी कई महिलाओं को मिला है मनारस में परेटन से रोजगार मिलता है उसमें महिलाओं की भागिदारी बहुत जादा बढ़ रही है मैं चाहता हूँ टूरिस गाइड जैसी भूमिकाओं के लिए भी हम बनारस में महिलाओं को आगे लाएं उन्हें ट्रेनिंग दे ताकि बार से जो यात्री आएं उनको बनारस की एक एक चीज़ की जानकारी दे इससे महिला टूरिस्ट को आसानी होगी महिला टूरिस्टों की आने की संख्या बढ़ेगी आर्बनारस की बैनों को रोजगार मिलेगा मेरे परिवार जनो नारी शक्ती बंदन अधिनियाम एक व्यापक भीजन वाला कानून है इस कानून की ताकत तब बढ़ेगी जब समाच से लेकर परिवार तक हर स्थर पर महिलाओं के लिए आगे बढ़ने के आउसर भी बढ़ेंगे हमें ऐसा समाच त्यार करना है जिसमें नारी को आगे बढ़ने के लिए किसी की सहीयोग की भी जरूरत न पढ़े इसके लिए कानूनी प्रयाद भी जरूरी है और सांसकृतिक मुल्यों को भी मजबूत करना जरूरी है इसलिए इस कानून का नाम नारी शक्ती बंदन अदिनियम नारी शक्ती बंदन अदिनियम रखा गया है हाला कि कुछ लोगों को इसमें भी बंदन सबसे परिशानी है अब माता और बेहनों को बंदन नहीं करेंगे तो क्या करेंगे जी ये लोग नहीं समझ पाते कि नारी बंके बंदन का उसके सम्मान का अर्थ क्या है लेकिन हमें इस तरह की नकारात्मक सोच से बचते हुए अपने लक्ष पर फोकस करना है मुझे विश्वात है हमारी माताओं बेहनों के अशिरवात से देश अमरित काल में इसी तरह आगे बढ़ता रहेगा बड़े निर्णे लेता रहेगा आप इतनी बड़ी तादाद में आए हमें आशिरवात दिये और मैं तो हमेशा कहता हूँ कि माताओं बेहनों की शक्ती ये मेरा बहुत बड़ा सुरक्षा कबच है आपके आशिरवात ये ही मेरी सबसे बड़ी उर्जा है मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ नवापार्वदी पते हारा हारा महादे बहुत बहुत धन्यवाद